जैपूर से आपको खबर बता दें मुखे मंत्री आवास पर वित्तव भभाग की बैठक सीम अशोग गहलोद बैठक ले रहे हैं बैठक में ACS Finance निरंजन आरे प्रिंसिपल सेकेटरी कुल्दी प्रांका विशाल राजन और डॉक्टर पृत्विराज मौजूद हैं रिवन्यू अब कैसे बढ़ाया जाए इसको लेकर मन्थन इस बैठक में हो रहा है और साथी सीम ने खर्चों पर अंकुष के भी निर्देश दिये हैं सीम अशोग गहलोत ये बैठक ले रहे हैं रिवन्यू कैसे बढ़ाया जाए इसे लेकर मंथन यहाँ पर हो रहा है चर्चा हो रही है साथ ही खर्चों पर अंकुष लगाने के निर्देश भी मुखेमंतरी अशोग गहलोत ने दिये हैं वित्व भाग की बैठक मुखेमंतरी आवास पर सीम अशोग गहलोत ये बैठक ले रहे हैं बैठक में ACS Finance निरंजन आरे प्रिंसिपल सेकेर्टरी कुल्दी प्रांका और साथ ही विशाल राजन और डॉक्टर पृत्वी राज मौजूद हैं मुखेमंतरी अशोग गहलोत के अधक्षता में ये बैठक हो रही है वित्व भाग की बैठक मुखेमंतरी आवास पर रिवन्यू को कैसे बढ़ाया जाए इसको लेकर यहां पर चर्चा हो रही है मन्थन हो रहा है और साथ ही मुखेमंतरी अशोग गहलोत ने खर्चों पर कुछ लगाने के निर्देश दिये हैं कैसे बढ़ाया जाए इसे लेकर इस पर मन्थन मुख्यमंत्री अशोग गहलोत यहां पर कर रहे हैं और क्या अपडेट करीब तीन मैने होने को आए लोगडाउन को बड़ा गाता सरकार को राजस्यों के तोर पे हुआ है जो राजस्यों को यहां पर हुआ है और जो सरकार को रेवन्यू परापत होता है उसी से जन्हित की योजनाय बनती है बिल्कुल को उस योजनाओं के सोगात मिलती है लेकिन कहीं न कई बड़ा नुक्तान आर्ट्विस्टा को हुआ है राजस्यों का नुक्तान हुआ है उसको लेकर अब सरकार साजग है हालंकि कट वेदा नहीं हो लोगों को एक अच्छी ओजनाय जो विकासी ओजनायम के सोगात मिलती रहे उसी को लेकर यह एहम बैठक है जो वित विवाद के एहम अधिकारी है बैठक में एस एस फाइनेंस डियरंजन आ रहे हैं प्रिंस्पल सेकेटरी कुल्दीब राका विसाल रा देखें यह एहम बैठक यहाँ पर मुखेमंदरी आवाज पर हो रही है और तमाम वो बाते की रिवन्यों आखर कैसे बढ़ाया जाए उस पर यहाँ पर मन्थन हो रहा है और साथी खर्चों पर अंकुष लगाने के भी मुखेमंदरी ने निर्देश दिये हैं